नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, कोविड नाइन्टीन के इस दौर में आप सब लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि आप अपना भी ध्यान रखें और अपने साथ-साथ अपनों का भी ध्यान रखें। यूजीसी नेट हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई पाँच पढ़ रहे हैं, देखिए, और इससे पहले हमने इकाई पाँच से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण जो चीज़ें थी कि किस तरीके से यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं और कौन-कौन से ऐसे तथ्य हैं या पहलू हैं जो आपको कविता वाले पोर्शन से ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत है, तो वो हमने पीछे वाले लेक्चर में अच्छे से discuss कर लिया है। आप चाहें तो इकाई पाँच के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पर हमने इससे पहले एक लेक्चर डाल दिया है और हालांकि उसमें हमने कुछ एक मॉक टेस्ट भी रखे हैं इकाई पाँच के अंतर्गत, आप उनको भी देख सकते हैं। लेकिन अब हमने कंप्लीटली जो आपकी व्याख्या है वो वाला पोर्शन शुरू कर दिया है। तो इससे पहले वाले लेक्चर में हमने नागार्जुन की जो कविता कालिदास थी उसके बारे में हमने पढ़ा था और आज हम इनकी जो अन्य कविताएं हैं उनको पढ़ने जा रहे हैं। तो एक और महत्वपूर्ण चीज़ यह है दोस्तों, लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने 2004 से लेकर के 2020 तक के यूजीसी नेट के जो प्रश्न पूछे गए हैं पूर्व में, उनको हमने व्याख्या सहित लाया है। अगर आप चाहते हैं कि आप उन प्रश्नों को देखें, क्योंकि मॉक टेस्ट या फिर पीवाईक्यूज पढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है परीक्षा से पहले, और हमने वहां पर आपको कंप्लीट व्याख्या के सहित 1000 प्रश्नों को रखा है, बहुत ही मिनिमम प्राइस में रखा है और ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए होंगे। तो आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया है, आप वहां से उनको सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इससे पहले हमने देख लिया था कि जो हमारी इकाई पाँच में महत्वपूर्ण चीज़ें कौन-कौन सी हैं। आज हम इनकी जो दूसरी कविता है, देखिए हमने लास्ट लेक्चर में भी आपको ये, ये बात कही थी कि जो नागार्जुन थे उनके बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे और इसके साथ ही साथ इनकी जो अन्य जो कविताएं जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। हालांकि नागार्जुन की लगभग पांच या छह कविताएं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं। चलते चलते और जल्दी जल्दी हम इनको करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं, देखिए नागार्जुन जी के संदर्भ में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो कौन-कौन से हैं। हालांकि आप सब लोग जानते हैं नागार्जुन के बारे में, हिंदी साहित्य में एक प्रतिष्ठित नाम नागार्जुन जी का है और इससे पहले वाले लेक्चर में भी आपको मैंने बहुत सारी चीज़ें नागार्जुन जी के बारे में बता दी थी। तो यहाँ पर देखिए एक बार फिर से हम जो महत्वपूर्ण चीज़ें इनके संदर्भ में हैं, हो सकता है इनको पूछा जाए परीक्षा में, इनको आप थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। और ये आपके लिए ज़रूरी भी होता है कि जब भी हम किसी साहित्यकार के बारे में पढ़ते हैं या उनकी किसी कविता के बारे में पढ़ते हैं तो उससे पहले उसके बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इस लेक्चर में हम ये भी जानेंगे कि जो नागार्जुन थे, देखिए वो इस कविता के माध्यम से जो हम करने जा रहे हैं, इनकी आज जो कविता है बादल को घिरते देखा है, उसमें ये क्या मैसेज देना चाह रहे हैं, ये चीज़ भी हम इसमें देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर हम सबसे पहले इनके मूल नाम की बात करें तो ये हमने पहले भी पढ़ लिया था कि इनका जो मूल नाम है, देखिए ये वैद्यनाथ मिश्र इनका वास्तविक नाम था। लेकिन जैसे जैसे हम देखते हैं कि ये साहित्य की ओर प्रवृत्त हुए तो सबसे पहले इनका जो उपनाम आता है वो आता है यात्री उपनाम, और संस्कृत और मैथिली में इन्होंने यात्री उपनाम से लिखा है। तो ये प्रश्न आप देखेंगे अगर आप यूजीसी नेट में तो शायद इस तरीके से कम ये प्रश्न पूछा जाता है, लेकिन अगर आप LT या TGT या PGT का जो एग्जाम दे रहे हैं देखिए उसमें इस तरीके का प्रश्न कई बार आपने देखा होगा कि पूछा जाता है कि यात्री उपनाम से किसने साहित्य रचना की है। ठीक है, तो ये है आपका जो वैद्यनाथ मिश्र या फिर नागार्जुन जी हैं। तो नागार्जुन भी इनका क्या है, उपनाम है। ठीक है, पहला साहित्यिक उपनाम इनका क्या था, यात्री था। ये चीज़ आपने इनके बारे में याद रखनी है। और इनका जन्म मैंने आपको पहले ही बता दिया था पीछे वाले लेक्चर में भी कि 1911 में हुआ है और उन्नीस में इनकी मृत्यु हुई है। तो देखिए आपके जितने भी ये आधुनिक या आधुनिकता के वाले जो कवि हैं उनके आपको रचना क्रम या उनका जो जीवन क्रम है वो याद होना बहुत ज़रूरी है। चार पांच प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं जिसमें आपको कवियों का क्रम भी पूछा जाता है, उनकी रचनाओं का क्रम भी पूछा जा सकता है, या फिर कुछ एक वाद विशेषताएं, है ना, इस तरीके के प्रश्न आपको जरूर आएंगे। चलिए आगे है देखिए अगला जो महत्वपूर्ण तथ्य है इनके बारे में कि खड़ी बोली में जो रचित इनकी जो प्रथम कृति है देखिए वो कौन सी थी, वो राम के प्रति इनकी जो कृति मानी जाती है देखिए 1935 में इन्होंने लिखी थी। ठीक है, तो ये इनकी क्या मानी जाती है, खड़ी बोली में रचित पहली रचना इनकी ये मानी जाती है। ठीक है, और ये विश्वबंधु जो पत्रिका छपती थी उस वक्त 1935 के आसपास, उसमें ये छपती थी, जो आपकी इनकी प्रथम प्रकाशित जो रचना मानी जाती है देखिए ये थी राम के प्रति। क्लियर है। आगे है देखिए कि नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो। तो देखिए जो नागार्जुन जी थे उन्होंने अपनी कविता जो है, ये देखिए इनकी कविता कौन सी है, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है। तो ये वाली जो पंक्ति है देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये रचना इनकी कि नागार्जुन जी साहित्य का मैनिफेस्टो, नागार्जुन साहित्य का जो मैनिफेस्टो किस रचना को कहा जाता है, तो ये है प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है। और ये किसने कहा था, ठीक है, तो ये नागार्जुन जी ने ही लिखा था अपनी किस रचना के प्रति, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है। इसके संदर्भ में इन्होंने लिखा था कि यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। तो ये चीज आपने याद रखना है कि ये बात किसने कही है, स्वयं नागार्जुन जी ने कही है कि जो प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है ये इनके साहित्य का मैनिफेस्टो है। क्लियर है, इतनी सी चीज है, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। ये चीजें यूजीसी नेट की परीक्षा में अब ज्यादा पूछी जा रही हैं। आप देख रहे हैं कि दो तीन पंक्तियां आपको दी जाएंगी किसी रचनाकार के बारे में, फिर पूछा जाता है कि इनमें से कौन संगत है कौन सी असंगत है। तो इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा इसके बारे में पहले बताने की यहां पर कोशिश की है। तो देखिए 1968 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से ये सम्मानित हुए।
तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है इनके संदर्भ में। हालांकि ये हिंदी साहित्य के साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित हैं, हमारे पास प्रगतिवादी जो ये आपके राइटर माने जाते हैं, ठीक है, मार्क्सवाद का इनके ऊपर प्रभाव रहा है। लेकिन यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि हिंदी साहित्यकार होने के बावजूद भी इनको जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, देखिए ये मैथिली भाषा में जो इनकी एक महत्वपूर्ण रचना है पत्रहीन नग्नगाछ शीर्षक से इन्होंने एक काव्य लिखा था जिसमें लगभग इनकी बावन कविताएं संकलित हैं। उस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार 1968 में मिला था। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है इनके संदर्भ में। इसके अलावा इनको अन्य पुरस्कारों से भी सम्मानित किया है, जैसे आपका भारत भारती हो गया, मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार से सम्मानित किया गया है इनको, ठीक है। तो ऐसे अन्य अनेकों पुरस्कारों से इनको सम्मानित किया गया है। तो यहाँ से पता चलता है कि जो नागार्जुन जी थे वो कितने समृद्ध साहित्यकार रहे हैं। और इसके अलावा देखिए दीपक पत्रिका का संपादन भी इन्होंने किया है। तो ये वाली पंक्ति भी अपने आप में महत्वपूर्ण है कि हो सकता है कि दीपक पत्रिका का संपादक आपको पूछ जाए कि इसका संपादन किसने किया था, संपादक तो, तो ये किया था आपके नागार्जुन जी ने ही। तो देखिए आगे जो महत्वपूर्ण इनके बारे में बातें हैं वो है, देखिए जैसे प्रगतिवादी शलाका पुरुष इनको कहा जाता है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है कि प्रगतिवाद का जो शलाका पुरुष किसे कहा जाता है, नागार्जुन जी को कहा जाता है, ठीक है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है इनके बाद, इसके बाद कि आधुनिक हिंदी के कबीर भी इनको कहा जाता है, ठीक है। अगर आधुनिक तुलसी की बात की, की जाए तो वो किसको कहा जाता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हालांकि इसके संदर्भ में हमने जो इकाई पाँच में ही हमने कुछ एक जो मॉक टेस्ट किए हैं वहां पर आप इसका, आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। अगर नहीं मालूम तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो आधुनिक हिंदी के कबीर इनको कहा जाता है, देखिए जो आपके नागार्जुन जी हैं। और उसके बाद किसानों और विद्वानों के कवि भी इनको कहा जाता है। तो ये चीज़ भी है जो कि आपके जो किसानों और विद्वानों के कवि इनको क्यों कहा जाता है। आप देखेंगे कि एक और ये जो मजदूर वर्ग है, किसान वर्ग है, दलित है, शोषित जो वर्ग है, उसकी बात करते हैं। दूसरी तरफ आप देखते हैं जैसे आज भी हम इनकी जो कविता पढ़ने जा रहे हैं, बादल को घिरते देखा है, या इससे पहले हमने जो कविता पढ़ी थी कालिदास, तो उसमें हम देखते हैं कि उसमें इन्होंने किसानों या इन जिस वर्ग की मैंने बात की अभी, जो शोषित वर्ग है उसकी बात की, उनका इन्होंने जिक्र वहां पर नहीं किया है। लेकिन वहां पर इनका जो कवि कर्म है वो ज्यादा ऊपर देखने को मिलता है हमें। वहां पर इनकी जो जो इनका जो रचना शक्ति जो है, रचना प्रक्रिया जो है इनकी, रचना धर्मिता जो है इनकी, वो देखने को मिलती है। तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, किसानों और विद्वानों का कवि माना जाता है कि ये व्यवस्था के ऊपर लिखते हैं, ठीक है। लेकिन इसके साथ ही साथ इनमें एक कवि भी जिंदा है या एक अच्छा साहित्यकार भी है जिसको रचना धर्मिता के बारे में पूरी जानकारी है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि प्रकृति चित्रण के साथ साथ इन्होंने आपका जो व्यवस्था चित्रण भी अपनी कविताओं के माध्यम से किया है। तो ये महत्वपूर्ण चीजें हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, किसानों और विद्वानों का कवि कहा जाता है। अगर हम मूल संवेदना की बात करें, देखिए कि ये मूल संवेदना इनके काव्य की क्या है, तो वो है इनकी देखिए कि ये मार्क्सवादी रहे हैं, लेकिन ये कट्टर मार्क्सवादी या यूँ कहें कि सिर्फ और सिर्फ मार्क्सवाद का ही पल्ला लेकर नहीं चले। कई बार इनके जो वहां पर उसके साथ कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलते हैं और एक साहित्यकार के रूप में निष्पक्ष तरीके से ये लिखते रहे। झुकाव इनका हो सकता है कि वो किसकी ओर हो, मार्क्सवाद की ओर हो, ठीक है। देखिए जो डॉक्टर बच्चन सिंह हुए हैं, देखिए वो इनकी कविता को क्या कहते हैं, नुक्कड़ कविता कहते हैं। तो ये चीज़ भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इनकी कविताओं को नुक्कड़ कविता किसने कहा है। तो ये थी नागार्जुन के संदर्भ में महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं, महत्वपूर्ण जो बातें हैं। I hope आप सब लोगों को समझ आ गया होगा कि नागार्जुन किस तरीके के कवि हैं, है ना। दोनों चीज़ें इनमें हैं, देखने को मिलती हैं। किसान का जिक्र भी है, विद्वान का जिक्र भी है। विद्वान से मतलब है कि इनको काव्य की समझ भी उतनी ज़्यादा थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि आप इसके बाद देखते हैं कि इसके अलावा जो यहाँ पर मैंने जो चीज़ नहीं रखी है नागार्जुन के संदर्भ में, वो है इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं या इनका जो काव्य संग्रह हैं, उनको आप जो है कोई भी अगर आपके पास पुस्तक है वहां से पढ़ लीजिएगा। इनके काव्य संग्रह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और कई बार उनको रचना क्रम के अनुसार लगाने को पूछा जाता है कि इनका जो रचना काल के आधार पर उनका सही क्रम बताइए, तो वो चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। तो आप उसको अपनी पुस्तक से ही देखें तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए होगा। तो चलिए ये तो बात हो गई नागार्जुन जी के बारे में। अब हम देखते हैं इनकी जो कविता है जिसके बारे में हम आज पढ़ने जा रहे हैं, वो है बादल को घिरते देखा है। तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है इनका कि इनका जो ये जो कविता है ये किस तरीके की कविता है, ये प्रकृति परक इनकी कविता है, ठीक है। बादलों की इसमें बात कर रहे हैं तो प्रकृति की बात होगी, ठीक है। इसके बारे में हम थोड़ा सा पहले जान लेते हैं कि इन, इसका जो रचना काल है, देखिए 1938 में इन्होंने इस कविता को लिखा था और ये कहाँ पर बाद में संकलित की थी इन्होंने अपनी युगधारा, जो 1953 में इनका जो काव्य संग्रह है देखिए उसमें इस कविता को इन्होंने संकलित किया हुआ है, ठीक है। तो ये जो काव्य संग्रह है देखिए युगधारा 1953 उसमें संकलित है। ये प्रश्न भी बन, बन सकता है कि ये किस काव्य संग्रह में संकलित कविता है, तो ये है युगधारा, ठीक है। तो कविता में वर्णित जो प्रमुख प्रवृत्ति कौन कौन सी है, तो देखिए ये तो प्रकृति चित्रण ही है, तो ठीक है, सामान्य जो जनजीवन है वहां का आसपास का जो हिमालय पर्वत है, मानसरोवर का चित्रण इसमें देखने को मिलता है। ये जो सारी चीजें हैं इनका वर्णन इसमें इन्होंने किया है। तो यहाँ पर भी हम इनका जो रचना धर्मिता या रचना जो शक्ति है इनकी ये देखने को मिलती है। या इस कविता में इन्होंने प्रकृति की बात की है, न कि जो हम पहले बात कर रहे थे कि किसानों या मजदूरों, शोषितों या व्यवस्था की बात इन्होंने इसमें हालाँकि थोड़ा बहुत कहीं पर जिक्र आता है, लेकिन ज़्यादातर आप देखते हैं कि इसमें इन्होंने क्या किया है, प्रकृति चित्रण ही किया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि जो प्रसंग है इस कविता का वो क्या है, मानसरोवर की यात्रा के दौरान। ये देखिए यात्री उपनाम से है और ये कहा भी जाता है कि जो ये घुमक्कड़ प्रवृत्ति के स्वभाव के रहे हैं नागार्जुन जी। और ये जो प्रसंग भी लिया गया है कि जब ये मानसरोवर की यात्रा पर निकले थे तो उस वक्त जो हिमालय पर्वत पर उनको जो दृश्य दिखे दिख रहा था उसका इन्होंने जिक्र किया है, बादल को घिरते देखा है नामक कविता में। अगर हम बात करें इसकी भाषा की, देखिए कि भाषा कैसी है, तो संस्कृत निष्ठ जो खड़ी बोली इनकी भाषा मानी जाती है कि इनकी जो भाषा है उसमें संस्कृत के कुछ एक शब्दों की बाहुलता देखने को मिलती है, ठीक है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसमें लयात्मकता है, चित्रात्मकता है, है ना, अनुप्रास, अलंकार या बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो हम साथ साथ इसमें देखते रहेंगे, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी इसमें 1938 में रची गई है, प्रकृति चित्रण इसमें किया गया है, मानसरोवर की यात्रा के दौरान का वर्णन है, ठीक है, वहाँ के जनसामान्य का चित्रण है और वहाँ की प्रकृति का चित्रण इसमें किया गया है। तो ये था नागार्जुन की कविता बादल को घिरते देखा है में क्या क्या चीज़ें महत्वपूर्ण थी वो। तो चलिए अब हम देख लेते हैं इनकी जो कविता है बादल को घिरते देखा है उसकी थोड़ी बहुत हम व्याख्या करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए इनकी जो कविता है बादल को घिरते देखा है। अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है, ठीक है। छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि ये जो कविता है इन्होंने कहाँ पर लिखी है, रची है, जब ये मानसरोवर की यात्रा पर निकले थे हिमालय पर्वत की ओर, ठीक है। तो वहां पर देखिए बादल के जो स्वरूप है उसको उन्होंने अपनी आंखों से उनको देखा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहते हैं ये कि जो हिमालय पर्वत है उसकी ऊंची ऊंची चोटियां, अमल धवल गिरी, ठीक है। अमल धवल गिरी का मतलब है आपके जो सफेद सुंदर जो आपके पर्वत हैं, ठीक है, उनके शिखरों पर बादल को मैंने घिरते देखा है, है ना। जो स्वच्छ श्वेत निर्मल बर्फ के ऊपर जो घिरते हुए बादल को उन्होंने स्वयं देखा हुआ है। छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। कि ये जो बादल हैं, जो मानसरोवर है, देखिए उसके सुनहरे कमलों पर जो छोटी छोटी ओस की बूंदें हैं, ठीक है, तुहिन कण होते हैं आपके ओस की जो बूंदें हैं, ठीक है, मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर मैंने गिरते देखा है कि कि जो ओस की बूंदों के समान जब वर्षा कर रहे थे जो वो बादल मानसरोवर के ऊपर, ठीक है, तब उन्होंने क्या देखा कि ओस की जो छोटी छोटी बूंदें हैं वो साक्षात मोतियों के समान क्या थी, चमक रही थी, ठीक है। और आगे है देखिए, मानसरोवर के जो सुंदर स्वर्ण कमल पुष्पों पर ये मोती के समान गिर रही थी। मतलब कहने का तात्पर्य क्या है, देखिए कि सुनहरे कमलों पर पड़ी हुई जो मोती जैसी छोटी छोटी जो ओस की बूंदें हैं वो बादलों की ही देन है कि जो आपके मानसरोवर पर जो छोटे छोटे कण गिर रहे हैं ओस के समान, वो किसकी वजह से हैं? वो उन बादलों की वजह से ही हैं जो बादल मैंने मानसरोवर की यात्रा के दौरान जो देखे थे, गिरते देखा था, जिनको गिरते देखा था। ठीक है, तो ये इनका पहला। देखिए यहाँ पर प्रकृति का चित्रण की बात हो रही है ना कि एक छोटी सी चीज भी है, एक कवि कहते भी हैं कि जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। हम सामान्य लोग क्या देखते हैं कि हाँ बादल चल रहे हैं, पानी गिर रहा है, छोटी छोटी बूंदें हैं, उससे बस हमारे लिए वो इतना ही है। लेकिन यहाँ पर देखिए इन्होंने इसको बिल्कुल सजीवता के साथ इसका वर्णन किया हुआ है। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज इसमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए, तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की उमस में आकुल तिक्त मधुर विषतंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। क्लियर है? तो यहां पर देखिए, तुंग का मतलब है आपका जो ऊंचे ऊंचे हिमालय के कंधों पर छोटी छोटी कई झीलें हैं। तो इसमें बताने की कोई ज्यादा बात नहीं है कि इसमें क्या कह रहे हैं ये ये कह रहे हैं कि आपका जो हिमालय पर्वत है देखिए उसकी श्रृंखलाओं पर बहुत ही छोटी बड़ी अनेक झीलें देखने को मिलती हैं, जहां पर स्वच्छ जो साफ जल हैं देखिए निर्मल हैं, जो पवित्र झीलें हैं, है ना, उनके जल पर जो हिमालय के ऊपर घिरे हुए जो काले बादल हैं उनका प्रतिबिंब पड़ने से जो झील है उसका जो जल है वो कैसा है, उसका जो पानी है नीला नीला और जो श्यामल मतलब कल काला काले कलर का दिखाई पड़ने लगता है। ठीक है, तो जब आसमान में बादल गिरते हैं आप देखते हैं कि पानी के ऊपर उनका प्रतिबिंब किस तरीके से चमकता है। ठीक है, तो वही बात इन्होंने यहाँ पर की हुई है। आगे देखिए, समतल देशों सा आकर पावस की उमस से आकुल तिक्त मधुर विष्णंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है। तिक्त मधुर का मतलब होता है कड़वे और मीठे। ठीक है, तिक्त मधुर, तिक्त मतलब कड़वा और मधुर मतलब आ, मीठा। ठीक है, और विषतंतु का मतलब है आपका कमलनाल के भीतर जो स्थित क्या होता है, बिल्कुल जो रेशा होता है, है ना, कोमल जो रेशा है उसको खोजते देखा है, हंसों हंसों को तीरते देखा है। तो यहाँ पर देखिए क्या कह रहे हैं कि इन झीलों के जल को पाकर जो विचरते हुए हंस हैं देखिए उनके कमलनाल के भीतर स्थित जो कोमल तंतुओं को मैंने खोजता है। विचरते हुए जो हंस कमलनाल के भीतर स्थित कोमल तंतुओं को खोजते हैं, है ना। आगे है देखिए कि जो इनके कड़वे और मीठे, जो तिक्त मधुर की बात मैंने कही थी, तिक्त मधुर ये देखिए, तिक्त मधुर विष तंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। ठीक है कि उन झीलों के बादलों के जो मीठ कड़वे और मीठे दोनों प्रकार के लगते हैं उनको, जो आपके झीलों को जल पा, झीलों का जो जल पाकर जो हंस हैं उनके जो कमलनाल के भीतर देखिए जो स्थित कोमल तंतुओं को खोजते हैं और कड़वे और मीठे दोनों प्रकार के उनको वो लगते हैं। उन झीलों के बादलों से प्रतिबिंब सांवले नी, नीले जो स्वच्छ जल में समतल मैदानों से हंस वर्षा ऋतु की उमस भरी गर्मी से मुक्ति पाने के लिए क्या करते हैं, आनंद पूर्वक तैरने आ जाते हैं और उस अवसर पर बादल घिर जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है देखिए कि आपके जो यहाँ पर इन्होंने बादलों की बात कही है कि जब प्रतिबिंब गिरता है पानी के ऊपर, ठीक है, उस समय क्या करते हैं कि जो आपके हंस हैं वो वर्षा ऋतु की उस अमस उमस भरी गर्मी से निजात पाने के लिए क्या करते हैं, ऊपर आ जाते हैं और विचरण करने लग जाते हैं और उसी अवसर पर हम देखते हैं कि बादल भी घिर जाते हैं। तो ये चीज इसमें वर्णित की गई है। आगे है देखिए, ऋतु वसंत का सुप्रभात था, मंद मंद थी अनिल बह रहा, बलारुण की मृदु किरणें थी, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे, एक दूसरे से विरहित हो अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल से चिर अभिशापित बेबस उस चकवा चकई का बंद हुआ क्रंदन, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो इसमें देखिए सिंपल सा इन्होंने कहने की बात क्या कही है कि बसंत ऋतु का जो सुप्रभात था या अच्छी सुबह थी, ठीक है, मंद मंद था अनिल बहरा कि धीरे धीरे जो मंद मंद हवाएं चल रही थी, बालारुण की मृदु किरणें थी, अगल बगल स्वर्णाभ शिखर थे कि इधर उधर क्या थे, स्वर्णाभ शिखर थे, चोटियां थी और एक दूसरे से विरहित हो अलग रहकर ही। यहां पर इन्होंने बात किसकी कही है देखिए, चकवा और चकई की। जो चकवा और चकवई है उनको जो अभिशाप दिया जाता है कि वो रात्रि के समय में एक दूसरे से नहीं मिल सकते, तो अपने विरह में जो प्रेमी और प्रेमी प्रेमिका, ठीक है, वो निशा के समय या रात्रि के समय न मिलकर सुबह का जो वर्णन इसमें देखने को मिलता है। देखिए इस वाले जो इनका अंश है कविता का, इसमें यही चीज़ इन्होंने कही है कि जो चकवा चकवी है उनकी विरह वेदना का वर्णन इसमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर देखिए सारी रात बितानी होती अलग अलग रहकर ही जिनको निशाकाल से चिर अभिशापित बेबस उस चकवा चकवई की बंद हुआ क्रंदन, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा। प्रणय कलह होता है कि प्यार भरी जो लड़ाई है, ठीक है, प्यार भरी लड़ाई वो करते हैं जब सुबह के समय में वो मिल सकते हैं, रात्रि में उनको अभिशापित है कि वो नहीं मिलेंगे। तो उनका सुंदर सा वर्णन उस सुबह का किया गया है कि जब वो प्यार भरी लड़ाई करते हुए सुबह के मौसम में दिखते हैं। आगे है देखिए उस महान सरोवर के तीरे की जो मान सरोवर की बात इन्होंने कही है कि उसके किनारे पर, ठीक है, शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कर, कलह करते हुए उनको देखा है, ठीक है।
बादल को घिरते देखा है कि संपूर्ण रात्रि एक दूसरे से बिछड़ने से उत्पन्न दुख और प्रलाप के बाद मिलने से जो क्या हो जाता है, उनको एक तरीके से रात्रि के पश्चात जब मिलते हैं तो आपको भी, हमें भी होता है कि जिससे हम ज़्यादा प्रेम करते हैं अपनी प्रेमिका से या किसी से भी, तो हम ज़्यादा अच्छा उस समय महसूस करते हैं। तो रात भर के वियोग और अब मिलने से जो मानसरोवर में है देखिए, जो शैवाल की जो हरी बिछावन रूपी जो काई है देखिए, है ना, दोनों की ही जो आपकी प्यार भरी लड़ाई थी, है ना, उससे क्या हो गया है, वहां पर एक अलग ही माहौल उत्पन्न हो गया है। ठीक है, आगे देखिए, शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर दुर्गम बर्फानी घाटी में अलख नाभि से उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरुण तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो यहाँ पर इन्होंने किस चीज़ का वर्णन किया है देखिए कि आपके जो दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अलख नाभि से उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल, मतलब निज उन्मादक परिमल मतलब नशीली जो सुगंध है किसमें होती है। देखिए यहाँ पर सीधी सी बात इन्होंने जो कस्तूरी मृग मृग की बात इन्होंने कही है कि उसकी नाभि में जिस तरीके से जो एक नशीली सी सुगंध रहती है उसको पाने के लिए वो निरंतर इधर उधर भटकता रहता है, जो कि उसी में ही है। इस चीज़ का इन्होंने वर्णन यहाँ पर किया हुआ है और इसके माध्यम से ही मैसेज देने की बात कही है इन्होंने कि जिस प्रकार मृग की नाभि में कस्तूरी का वास होने के पश्चात भी वो जो क्या करता है, उस कस्तूरी की सुगंध से मोहित होकर उसे प्राप्त करने के लिए इधर उधर दौड़ने लगता है, लेकिन उसे वो कहीं भी नहीं मिलती और उस असफलता के कारण वह स्वयं पर ही खींचने लग जाता है और वह जो कस्तूरी है देखिए उस तक वो नहीं पहुंच पाता है। इसलिए जो कवि यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है देखिए कि यह जो चित्र है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अविस्मरणीय बन पड़, पड़, पड़ता है और इसके साथ ही साथ कवि ऐसी क्रीड़ा के साथ साथ बादलों का गिरना भी देखता है कि ये सब चीज़ें हो रही हैं, बादल भी गिर रहे हैं और ऐसे मौसम में आप देखते हैं कि जो हिरण हैं वो भी विचरण करते हुए नजर आते हैं। और इसके साथ ही कवि आगे क्या कह रहा है देखिए, उन सभी जो लक्ष्य विहीन मनुष्य हैं उनकी ओर संकेत करता है कि संसार में भी हम जो मनुष्य हैं वो भी इस तरीके से ही हैं, लक्ष्य विहीन हैं, जो सही निर्णय लेने में क्या है असमर्थ होते हैं और फिर असफल होने पर स्वयं पर ही खींच उठते हैं। हालांकि हम सब लोगों के पास उस मृग के तरह ही क्या है अपनी जो क्षमताएं हैं जिसके चलते हम बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन हम जो है किसी दूसरे लक्ष्य विहीन तरीके से ही दौड़ रहे हैं उस मृग की तरह ही। तो ये इन्होंने मैसेज देने की यहाँ पर थोड़ी सी बात कही हुई है। आगे है देखिए, कहाँ गए धनपति कुबेर वह, कहाँ गई उसकी वह अलका, ठीक है, नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रवाही गंगा जल का, ढूंढा बहुत किंतु लगा क्या मेघदूत का पता कहीं पर, कौन बताए वह छायामय बरस पड़ा होगा न यहीं पर। जाने दो वह कवि कल्पित था, मैंने तो भीषण जाड़ों में नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर महामेघ के झंझानिल से गरज गरज भिड़ते देखा है, बादल को ghirte देखा है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, आपके जो प्रकृति के माध्यम से मनुष्य के जीवन में जो आने वाली हर प्रकार की जो कठिनाइयाँ हैं, जो बाधाएं हैं, उनका वर्णन इसमें किया गया है। ठीक है, आ, क्या कहते हैं देखिए कि कहाँ गए धनपति कुबेर वह, कहाँ गई वह उसकी अलका। ठीक है, कि कवि हिमालय पर्वत की चोटियों पर बहुत घूमा, किंतु उसे न तो कहीं पर जो पौराणिक कथाओं में प्रचलित देवताओं के जो कोषाध्यक्ष कुबेर है देखिए उनका पता चला, और न ही उसकी नगरी अलका नगरी का। तो देखिए पीछे वाली जो इनकी हमने रचना पढ़ी थी कालिदास, तो वहां पर हमने इसके बारे में पढ़ लिया था कि अलकापुरी और जो उसकी नगरी थी उसके बारे में हमने पढ़ा था ना। ठीक है, तो मेघदूत जो कालिदास है देखिए उसमें तीन रचनाओं का जो प्रभाव हमने देखा था, वही बात यहाँ पर थोड़ी सी इन्होंने इस कविता में भी की है। ठीक है, कि जो आपका कहाँ गई उसकी वह अलका नगरी जो कि धन और वैभव और भोग विलास से परिपूर्ण है। तो प्रकृति के परिवर्तन के माध्यम से देखिए यहाँ पर कवि ने संसार की जो अस्थिरता है उसको वर्णित करने की कोशिश की है। कवि क्या कहता है कि देखिए उसकी जो मेघरूपी दूत है देखिए उसका कहीं भी ठिकाना नहीं है, उसको उसका दर्शन नहीं हो रहे हैं। ढूंढा बहुत किंतु लगा क्या मेघदूत का पता कहीं पर, उसे उनका पता कहीं पर नहीं चला। मतलब कहने का अभिप्राय यहाँ पर क्या है कि जिस तरीके से हमने पहले वाले में पढ़ी थी जो कस्तूरी वाली बात कही थी हमने कि मनुष्य जो लगातार भटकता रहता है लक्ष्य विहीन होकर, वही चीज़ इसमें भी है कि कुछ भी चीज़ कहाँ गई वो सारी सुख सुविधाओं की बातें हैं, है ना, वो सब के व्यर्थ हैं, उस वो उसके हमें दर्शन आज कहीं भी नहीं होते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं भ्रमण करने वालों वाला जो वह मेघ है यक्ष तक संदेश भिजवाने में असमर्थ तो नहीं रहा। ठीक है, तो ये बात क्या है देखिए, मेघदूत का पता नहीं, कौन बताए वह छाया में बस पड़ा होगा न यहीं पर, जाने दो वह कवि कल्पित था। ठीक है, आगे है देखिए, मैंने तो भीषण जाड़ों में नभचुंबी नभ चुंबी कैलाश शीर्ष पर महामेघ को झंझानिल से गरज गरज भिड़ते देखा है, बादल को घिरते देखा है। ठीक है, तो इस प्रकार की देखिए जानकारी किसी को नहीं है। अर्थात कवि यहाँ पर क्या कह रहा है कि देखिए जाने दो यह कवि की कोरी कल्पना मात्र थी और ऐसा यथार्थ में नहीं दिखाई पड़ता है। ठीक है, जो चीज़ ये ऊपर कही इन्होंने कि जो भी चीज़ें हैं, जो सुख वैभव की बातें मैंने अभी कही हैं या जो मैं मेघदूत की बात कर रहा हूँ कि वो कहाँ चले गए, वो सारी सुविधाएं कहाँ चली गई, जाने दो उनको, बोला वो वो तो सिर्फ कवि कल्पित हैं। मैंने तो भीषण जाड़ों में नवचुंबी कैलाश पर महामेघ को झंझानिल गरज गरज भिड़ते देखा है। तो आगे कहता है कि देखिए, मैंने तो इस गगनचुंबी जो कैलाश पर्वत है देखिए, उसके शिखर पर मैंने भयंकर जो सर्दी है उसमें भी विशाल आकार के बादलों को हवाओं के साथ क्या कहता है, गरज बरस कर संघर्ष करते हुए देखा है। आगे देखिए, शत शत निर्झर निर्झरणी कल मुखरित देवदारू कानन में शोणित धवल भोज पात्रों से छुई हुई छाई हुई कुटी के भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों की कुंतल को साजे, इंद्रनील की माला डाले शंख सरी के सुगढ़ गालों में, कानों में कुबल, कुबले लटकाए, शतदल लाल कमल वेणी में रचत रजत रचित मणि खचित कलामय पान पात्र द्राक्षा सब पूरित रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपिटी पर नरम निदाग बाल कस्तूरी मृगछालों पर पलथी मारे मदिरा ऋण आँखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम उंगलियों को वंशी पर फिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो ये इसका आखिरी जो आखिरी प्रसंग है देखिए इस कविता का। तो इसमें इन्होंने क्या बात कही है देखिए कि जो आपका किन्नर प्रदेश है देखिए उसकी जो शोभा का वर्णन इन्होंने किया है और साथ ही संपन्न समाज की विलासिता पर इसमें व्यंग्य करने व्यंग्य भी इन्होंने किया हुआ है। आखिरी वाले आपके जो ये वाला हमने अभी पढ़ा इसमें शत शत निर्झर निर्झरणी कल वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये कह रहे हैं कि वर्षा ऋतु के आने के पश्चात आकाश में जो बादल हैं वो छा जाते हैं, ठीक है। शत शत निर्झर निर्झरणी कल मुखरित देवदारू कानन में शोणित धवल भोज पात्रों में, ठीक है। कि किन्नर प्रदेश की जो शोभा है देखिए उसमें भी वृद्धि हो जाती है जब आकाश में बादल छा जाते हैं, ठीक है। सैकड़ों झरनों तथा जो सरिताएँ हैं उनसे बहने, सरिता मतलब नदियों से बहने उत्पन्न कल कल की जो कर्णप्रिय और मधुर जो ध्वनियाँ है देखिए देवदार वृक्षों की सजे वन को जो गुंजायमान कर देती हैं। कि जो इस तरीके का जो वातावरण है कि जो आपके झरने हैं, जो नदियां हैं, पहाड़ हैं, पर्वत हैं, ये सब चीज़ें क्या कर देते हैं कि पूरे के पूरे वातावरण को ये क्या कर देते हैं एक तरीके से गुंजायमान कर देते हैं, ठीक है। आगे ये कहते हैं कि देखिए जो लाल श्वेत भोजपत्रों से बनी कुटियाओं में किन्नर और किन्नरियों के जोड़े इन वनों के बीच विलासमय जो क्रीड़ाएं करते रहते हैं, ठीक है। ये बात इसमें कही गई है। और उन्होंने अपने केशों की जो विभिन्न सुगंधित फूलों से सजाया हुआ है, उन्होंने फूलों की कुंतल को साजे, ये देखिए है ना कि रंग बिरंगे फूलों से उन्होंने क्या है अपने केशों को सजाया हुआ है और अपने गले में शंख की आकृति वाला जो इंद्र नीलमणि है देखिए उसकी उन्होंने माला धारण की हुई है, ठीक है। किसने? किन्नर और किन्नरियों ने, ठीक है। तो ये बात इसमें की है। देखिए जो कलाप्रिय प्रेमी लोग ही होते हैं उन्हें किन्नर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इसके पश्चात ये क्या कहते हैं कि उन्होंने माला धारण की हुई है, इंद्र नीलमणि के की जो मालाएं हैं और जिससे उनकी जो विलासी प्रवृत्ति है देखिए उसका अनुमान लगाया जा सकता है। और इसके साथ ही साथ उन्होंने अपने कानों में जो देखिए यहाँ पर लिखा है नील कमल, ठीक है, शतदल लाल कमल वेणी में कानों में कुबलय लटकाए। ठीक है, कि उन्होंने अपने जो कानों में उन्होंने नील कमल के फूलों से जो आभूषण हैं वो पहने हुए हैं और उनकी चोटियों में भी विभिन्न प्रकार के पुष्प गुथे हुए हैं। देखिए, है ना, कानों में नीलकमल के फूल हैं, आभूषण पहने हुए हैं और उनकी चोटियों में विभिन्न प्रकार के पुष्प हैं और जिन पात्रों में वे शराब या मदिरा का पान करते हैं वे चांदी के बने हुए हैं और वे पात्र विभिन्न प्रकार की मणियों से जड़ित हैं, जिसमें मद, जिससे और वे उन्हीं पात्रों में मदिरों का सेवन भी करते हैं। ये बात इसमें इन्होंने बताई हुई है। तो देखिए यहाँ पर आगे कहते हैं कि जो जंगली जानवर हैं देखिए, या कस्तूरी मृग की छाल को जो बैठने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखा है देखिए, मृग छालों पर पलथी मारे मदिरा ऋण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम उंगलियों को वंशी पर फिरते देखा है। तो बहुत ही सिंपल साधारण सी बात इन्होंने कही है कि जो जंगली जानवर या जो कस्तूरी मृग है देखिए, उसकी छाल पर पलथी मारकर जो बैठने वाले हैं, ठीक है, बैठ बैठकर वे क्या कर रहे हैं, मदिरा पान का आनंद ले रहे हैं। मदिरा सेवन के कारण उन सभी की आंखें क्या हो गई है, देखिए, उन्मद उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम उंगलियां, ठीक है, मदिरा ऋण आंखें। तो मदिरा ऋण मतलब कि नशीली आंखें उनकी होगी एक तरीके से, नशे से, मदिरा से, ठीक है। उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम उंगलियों को वंशी पर फिरते देखा हैं। तो मदिरा सेवन के कारण उन सभी की आंखें लाल हो गई हैं या नशीली हो गई हैं। उसी उन्माद में वह सुमधुर स्वरों में वंशी की तान की तान को छेड़ने लगते हैं। ठीक है, कि मैंने उन उंगलियों को किस पर फिरते देखा है, कि बांसुरी पर फिरते देखा है। कवि ने देखिए यहाँ पर क्या किया है, हिमालय क्षेत्र के जो वन हैं, जो किन्नर एवं किन्नरियां हैं, उनकी मस्ती और जोश से भरे हुए आकाश और बादलों को उन्होंने चित्रित इसमें किया है कि ये जब सब चीज़ें घट रही हैं और इसके साथ ही साथ क्या है, आसमान में बादल भी घिर रहे हैं। तो कविता में देखिए क्या क्या चीज़ें हैं, प्रकृति चित्रण है, किन्नर किन्नरियों के जो सौंदर्य का उनका वर्णन है उसमें देखिए, ठीक है। और इसके अलावा आपको हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाए कि देखिए इनमें किन किन चीज़ों का इन्होंने वर्णन किया है। चकवा और चकवी का वर्णन किया गया है इसमें, किन्नर किन्नरियों का किया गया है, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखना है इसमें। और जो पलथी मार के बैठे हुए जो योगी योगी हैं, है ना, उनका वर्णन भी इसमें आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें आपने थोड़ी थोड़ी इसकी नोट डाउन कर लेनी है कि जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी इसमें, जो इसकी थोड़ी बहुत व्याख्या करने की हमने इसमें कोशिश की है। आई होप आप लोगों को ये समझ आ गया होगा कि कौन कौन सी चीज़ें इसमें प्रमुख हैं। तो फिलहाल अगर आपको इसमें कुछ एक गलती लगती है या आपका कुछ एक सुझाव है तो आप हमसे वो साझा कर सकते हैं। अगर हम लगातार इसको व्याख्या सहित करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा इसमें टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। तो इसलिए हम कोशिश करेंगे कि आगे से हम कुछ नए तरीके से इनको करने की कोशिश करेंगे। जो जो महत्वपूर्ण इसके अंश होंगे उनको हम व्याख्यायित करेंगे, संपूर्ण कविता को हम देखेंगे उसके पश्चात कि किस तरीके से इसको करना है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।